कैसर खालिट साहिबाश वह भी जो है क्र dug चाइब नहीं का सब्चोरा छाती ऑrim Frank इमाब सबूसीप घड़िया यह खाते जर्व आते हैं तो वह वह हमेशा हमसे ले जाते हो पून कर देते हैं की वह तो वह बढ़ सोग से आते हैं एक हो गया भोड़ा सीम खाली मिट्टी भर के बिच्चा लगा दीजिए देखें कि तीन चार दिन महीं पोदास का इतना बड़ा हो जाता है लगा जादू हो गया और एक में आम आपको बोरा सीम फड़ना सुरू हो जाएगा आपको जहां को द दीजिए गा तो वह भी बहुत असानी सुने वाला उसमें कोई भी स्प्रे कुछ भी दवाई डालने जिरत नहीं होता है सलाम आदाब मैं हूं अमिर रेजा और आप देखना सुरू कर चुके हैं अभी हम पहुंच चुके हैं सर्फराज भाई के च्छत पर सर्फराज वगर हैं वह राइटर हैं अक्सर आप देखते होंगे कि जमीन पर लोग खेती करते हैं लेकिन आज हम इसके च्छत पर यहां देख सकते हैं आप पे आम का पेर है भिंडी है उसके बाद घेरा का यह पोधा है उसके बाद पपिता का है मक्का है कठाल है जामून है क्या इस चैनल पर आपने मुझे मुझे मौका दिया यह मेरे लिए बहुत ही गर्व और खुसी की बाद है तो यहां पर देखे कुछ नया नहीं है जो काम पहली लोग जमीन पर करते थे मैं च्छत के छोटे से हिस्से पर कर रहा हूं और मुक्तसर सा सब कुछ यहां पर मैंने ल दोक्टर हूं तो मुझे लगता है कि हेल्थ पर हमें ध्यान देना चाहिए तो इसलिए जो है कि सुवा की फजल की नमाज के बाद मैं आता हूं अधा गंटा जो है इसमें टाइम देता हूं तो इसमें बहुत सारी सबजी हो जाते हैं किचन का रिक्वार्मेंट पूरा हो जाता है तो आपको एक तरफ से मैं देखा दूँ तो ज्यादा चाहिए यह बोरा सीम है तो सबसे पर बता दूब कि यह देखे 70 फीट यहां तक है और तीन फीट चौराई का जगह है और उस साइट जो हैं पचास फीट लंबा है और तीन फीट चौरा है तो कुल मिला करके पांसो स्कौराइड फीट का एरिया को मैंने यूज किया है तो यह देखे बोरा सीम है दिसके आपके भी छत पर ने स्टाइब का पीलर होगा है तो इस पीलर को जो है मचान बनाया है अच्छा बलते हैं जहांक देना जहांक दिया इसको ताकि अल्लाह का सुक्र देखे कित हैं है यहां बैं यह आफना जो कि अटेस करें है दिदो लाल है और यहां नेचे सका निचे है कर दियो तो他 और तिन तोड़ते जाते हैं और यहां नीचे से का नयानया निकलते रहा है और यहां लॉंगीते में हम खुजबू होता है यह देखिए यह भीणी का पददाए यहां पर को पम काट ओर दिए निया दर्दध दिखे जुजए को ई admir स्ट ना अगण तीन बार साल में आता है तो लगा दी है यह खट्टा होता है यह जो भी आम होगा ना वो खट्टा होता है चट्नी जो खते हैं जिसको सोग आम का चट्नी खाने का हमको बच्पन से बरा सोग है अब यहां का चट्नी खाने का दूश्य लगा है तो इसमें होता है अब इसमें आएगा एक डिर मेने के बाद अक्टूबर तक टाइम है अना इधर यहां पर यह खीरा का पूदा यह खिरा काफी है जहां है और यहीं जो आपका कलकतियास वाइड रसीने होता उसी का यूज क यह सर्ताने तिन चार सल चल जाता है और आगे आई यहां पर देखाते हैं आपको इधर यह दिख्यां गेंदा का फूल है और इधर आगे देखिएगा तो यह चठेल लगाए है और यह देखिए यह आपका यह परबल बोलते हैं वह है अपने हाँ जो है कच्चू हना हमार भॉजल दिल लिग्रोध होता है कि यहां बीच में आगे आपका पानी टेंगी लेकिन इसमें भी हम पोदे को चला दिया है अना ताकि पानी ठंडार है इस बात का हम ध्यान रखें इधार आपका कदीमा लगाए हैं कदीमा बुरा गया अभी जो आपका तो रही है वह काफ आपकी फएलो रहा है आगे देखिए उदर कफाला लगाए है कि मार लगा पक्याल में और यहांag देखिए जिद वनृग्न पिरी पानी पैसा पर है जायेगा अब हमसे हैं कि यह दिखिए बिंडी घखेंक options ृष। तो यहां पर देखिए यह बर्सात से बचाने के लिए इसको बनाए थे और इसी में जो नहीं कि छोटा जो पवदा होता है कटिंग करते हैं तो उसको यहीं पर लगाते हैं यह बहुत बढ़िया है देखिए यहां पर नहीं हम आपको बता देमंदारी से कि यह सब पवदा मा भाई है सिखना चाहते हैं अगर पैसे की बचत करना चाहते हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल है देशी टरेस गार्डनिंग वह प्रोफेशनल नहीं है एक सेवा के लिए है अगर आप लोग मतलब किसी को भी स्टाइब चीज सीखना है तो वहां पर जाके सीख सकते हैं चैन छोटा है कभी जो है नहीं हो हमारे हम बाहर का सब्जी नहीं खाते हैं इसी चत्का काते हैं यहां यहां पर लगाया है इसमें और यह 2.5 रुपे गरोबेग आता है है इस मिटी भर करके आप भी लगा सकते हैं बहुत आसान है जितने भी आपको वीवर हैं वह चाहें तो कर सकते हैं यह 10 लिटर के बाल्टी में वेगन का गरोध देखिए और आगया यह दर देखाते हैं यह सब आइडिया आपको कैसे हैं लोग तो पहुंच्टू तक मैं बैलो जी पढ़ा हूं और पढ़ने के बाद जो हैं कि अभी वी थ्वासा याद था तो कुछ करके लगाया बालू में यह असान है हो अपने अलाके में ना सब लोगों को खेती आता है सो कोई डाउट नहीं है और बस यह है कि स्टार्ट ने कर रहे हैं वह आसकत होता है तो उसी वजह से और बहुत बढ़ यहां जो लोग भी नमाज परते हैं खासके फजर की नमाज प सब्सक्राइब करेंगे तो जो जानते भी होंगे बारी द्यारी का सब्सक्राइब मार्केट का यह अंतर है तो आगे यहां देखें यह चोटा सब्सक्राइब देखें और सब्सक्राइब यह तक कर देखें देखें लोगों को मोटिवेशन मिलें यहां पर कितना चोटा सा इतना सारा पूदीना अब मार्केट में खेंदे जाए च्छोटा सा का दस्ट का लेता है अना मेर्स को यहां क्टिंग किया है है नहां बुढ़ा गयाता करली ह इससाल का इसमें बीच भी इने पकाने गवाद में गल जाता है लिए हो जाता है मजाता खाने हें अपने लाके का जो फैमस्डी से तो आपका माला हर अल्टरनेट दे अधा किलो बिंडी होगा लेकिन आपको चलाखी करना होगा तो इसी में आट-डस हो गया तो कहने हैं मतलब दोनों से पंद्रा-शोलो उसमें बिंडी फड़ेगा तो अपका काम असान हो जाता है तो हम लोग साब्सक्राइब कमी खाते हैं लेकिन फिर भी एक चाहिए हमें तो यह देखिए यह देशी जोगार वाला कुलर है वह आप नीचे जाएगा तो हॉल को भी देखाईएगा तो मेरा नीचे बहुत बढ़ा होल है तो यह कुलर सिस्टम है तो इससे क्या फैदा होता है और यहां देखिए प्लानी के लिए फूल भी लगा दिये पीछे फूल लगा दिये ताकि बिजली की थोड़ी बचत हो खौल बारा है तो उसमें लाइट हो जाए यह देखिए पाइप से हम पानी देते हैं एक जिगा स्टाट कर दिया हर जगा यह फैलते रहाता यह दे सब्सक्राइब है तो यहां जब भी जीरो माल आए तो आप हमसे कंटेक्ट करके आ सकते हैं मेंदी काम बहुत सारा कलम बनाएवे हैं यहां पर भी लगाए मैं छोटा सा किसी को भी चाहिए तो लेके जा सकता है यह फिरी आप कोस्ट है बहुत सारा बीज बगर भी जो है न यह देखिए कि तो दक्षीन के दिसामें यह तो लगाए थे ना उसको 45 डिग्री टिल्ट करके लगाए थे तो ऐसे जो मूर्ता प्लांड सीधा होता है उसका ब्यस मोटा हो जाता है और आंधी तुफान चलने पपिता का पौधा नहीं टूटता अक्सर पौधा क्या होता ह है कि तेज आंधी चला ने बारी सोने के बाद तो वह हील जाता है हिलने के बाद क्या होता है कि उसका जड़ जो है तो अक्सर जो है ने शिकायद रता लोगों का कि सलाब आया मेरा जो पपिते का पौधा सूग इसका रिजन यही होता है तो जब कभी भी लगाए गाना तो सब्सक्राइब करें तो यह जो है ना गर्मी में तो लाल पन होता है और जारा में हडा पन रहता इसका ठेक है आगा यह तो यहां देखिए कि यह आपका यह है कि नेंबु है नेंबु का फल भी आ गया ने नया पोधा यह और यह दिके तुलसी है हम लोग को खाना चाहे त लोग जानते हैं कि गया यह मां अफरील हो जाना पार ह congress है ना पर बाहने पकेगा बाड़ी बाड़ी से पकता है यह पर पिछले साल लगा थे फिर लगाए तो भी बचा हुआ है यह अमुरूद का है करके लगाए हैं यहां पर काटे हैं को 3G कटिंग किया है किसी को 3G कटिंग अगर सीखना हो तो मेरा चैनल पर आप सीख सकते हैं यह देखिए हमारे घर के ओरतों को खास के बहुत पसंद होता यह साथ और खाना भी चाहिए और यह इसमें अच्छे से पुरा फैला है और इसका मेंटरेंस नहीं है एक बार लगा दिए लिच्चर के तरह आप तोड़ते रहें थक जाहिए लेकिन यह खतम नहीं होगा बहुत मजाता है बहुत सारा खाना में इसको मिला सकते हैं कहीं बगर बनता है यह बहुत काम करता है यह बहुत अच्छा चीज है इसको करना चाहिए यह देखिए आपका छोटा साभी पपिता का हां मेरा एक ट्रीक है जैसे यह पपिता वहां पड़ा हुआ ना एक छोटा भी हम लगा दिए अल्टरनेट मतलब कि यह अगर खतम हुआ तो फिर यह रहे तो इसको फिर हम ट्रांसफर करें वहां देकर रस्ती लटक रहा है नहीं खोले है इधार से घुम पर वहां जाएगा तो इस टाइप से अगर प्लानिंग के साथ करेंगे ना तो आपको ग्रैंटी दे रहा हूं कि साल भर मतलब कि आपको सब्जी ने खृतना होगा आपको देते हैं कि तिन-चार सब्जी ऐसा है जो लिचर है बहुत असानी हो जाएगा कोई भी आत्मी इसको कर सकता है घर की औरत मा बहनें भी देखने वीडियो को वह भी बहुत असानी कर सकते हैं एक हो गया बोरा सीम काली मिट्टी भर के बिच्चा लगा दिए देखेंगा ति तुसरा होगी आपका तुरे तुरे को खाली आप मचान का जोगार है आपका घर का चपपर है या बांस का कुछ है उस्टाप का बना करके दीजिएगा तो वह भी बहुत असानी सोने वाला है उसमें कोई भी स्प्रे कुछ भी दवाई डालने की रद नहीं होता है उसके ल सब्सक्राइब करना ही चाहिए तुलसी का पदा अंगन में लगा लिए तो अपना आराम से वह होते रहेगा और चाय में डालके पीजिए बच्चा खांसी हो गया दो उसमें काड़ा बनाग दे दीजिए बहुत सारा काम होता है तो यह पांच पदा तो हर किसी को लगाना यह मैं पिछले तीन साल से कर रहा हूं चाहिए हम लोग बर्थ न किसान है पैदा इसी किसान हैं किसान घरनों पैदा वे हैं तो वह डियेने हम लोग का है कोई आदमी आज बन गया तो कुछ नहीं है जिसे कैसर खालिट साहिब आई पिस हैं वह भी जो है मुंबें रहते इ चल को नहीं है उसी में वह सारा सिस्टम लगाए वें तो बढ़े बढ़े जो सेलेडरी हैं लिया ब्रदरी के अपने जो समाचल के लोग है वो भी खाते है अक्तुल इमाम साहिब पटना में अपना घर का सब्जी लेक्ट कटे भी करते हैं अब वह करते हैं हम एक पर गये मुझे बहुत खुशी हुए और यहां पर मरकज में इमाम साहिब है वह भी आते हैं तो वह भी हमेशा हम से ले जाते हैं जो मेरे पास हम फून कर देते हैं अच्छे लोग हैं दिनी आदमी हैं तो अच्छा लगता मुझे और कुछ पुछेगा अगर वह इस तरह का उपज करना चाहेंगे तो कैसे करेंगे कैसे आडिया मिलेगा देखें बहुत असान है पहला चीज है कि आप जो है कि इस ताइप का कंक्रीट भला भी नहीं बनाई यह सुरुवाद में पहले ना बाल्टी में या गमला जो मिलता है मार्केट में यह जो प्लास्टिक का जो गरोबेग होता है पलोथीन होता उसमें मिट्टी डाल करके चर पांच पहता लगाई है दीरे दीरे जो आपको एक्स्परियंस होते जाएगा फिर उसके बाद बरा जो है उसमें आप डालिएगा तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा शुरुवात किजिए और हम गरेंटी दे रहें कि आप सक्सेस होंगे क्यों है पानी जो निकल लेगा ना तो वह मिट्टी जो है ना महां खराब नहीं होगा और पौदा का जर्व अगरा सर्ता नहीं है और कोशिज यह भी करें कि जैसे नीम का अपने हाँ पेर है उसका पत्ता को तौर ले पानी 24 गंटा पुल ले दें फिर वही पानी को जर्में भी wonder करता है तो इस तरह साफ को एंप नहीं तरहें जितना ज्यादा घवर हो घरम ड़ेत होता है उसका छिल चलीजो सब्सक्राइब दालते रहे सब्सक्राइब सब्सक्राइब में हुआ क्या जादू हो गया हां मैं करता हूं इस तीज को बिलकुल करता हूं इतना जो हड़ा-बड़ा देख रहे हैं वह मचली का इमलसन का कमाल यह सब्सक्राइब पता नहीं पता नहीं पता नहीं देखाएगा और कोई भी आदमी जो करेगा ना करने के बाद आपके यह दोस्त मेरे इस दोस्त मेरे दस आदमी आएगा कमेंट लिखिए ताकि लोगों को मोटिवेशन मिलेगा इससे तो वह भी मतलब पैसा बचाएंगे बहुत सारा फार्मर कितना खात कर जा लेते हैं लोन लेते हैं तो वह सब तरीका जो लाड़ इसकल खेती करते हैं मचली देखिए कमाल मुर्गी का जो खुरी साब करते हैं उसमें जो कष्टा निकलता है वह बहुत बर्यां का बखडी का जो गोबर होता है गाये से बहुत कमाल का जादोई खाते हैं उसको एक बाद पीज है मतलब कि पानी डाल करके जब सोफ्ट हो जाए तो बोड़ाम कस करके स तूट जाएगा उसके बाद पौदाम डालिए मतलब कि वह भी कमाल का खाद मतलब कि गाये का बहुत का बहुत सब्सक्राइब होता है तो उसका भूसा होता है वो ले आए दूतिन बोड़ा हम वहीं डाले हैं तो उससे जो हैं पौदा है आपके वीवर को यह सब देखेगा ना उसको काफी पैदा होगा ना वह पैसा बचा पाएंगे देखिए पैसा जो है लगा के हमको काम नहीं करना घर का जो वेस्ट है उसको इस्तेमाल करके चाय का पत्ती यह बहुत बनियां खाद है कि अलागा चिलका पानी भिगा घर के 24 पाई डाल के देखिए डाल के देखिए आपको पता चल जाएगा यहां के किसान बोलंग है यह तो पागल वाली बात है इसी तो कहें कि आपके कुछ भीवर को कहें कि दस आदमी भी काम को किजे करने के बात जो है इसी वीडियो कमेंट डालिया तब लोगों को आख खुले यही सब खाथ का असर है ने देखिए आप लाके बंदे हैं किसीन किसी पर यकीन करना पड़ेगा आपको है ना और मुझे कोई पैसा तो नहीं मिल रहा है जूट बोलने का तो मैं भी अपना टाइम वेस्ट कर रहा हूं तो लोगों को जागरू करने कर रहा हूं आप मुझ करते हैं जैसे अभी द्हान का सीजह चल डागां में यसी वह सुबह जाएंगे तो अपना ध्वाले का देखने के लिए तो अगर धान नहीं है रहा है दो फिर सुबह वापस घर घर ने आएगे डाएट वहां से वहान का बोरा ले की च्शुटेंगे इस पर आप क्या परमर होंगे मुझे पता है जो लोग भी देख रहे होंगे तो देखे खाद अगर इस बार एक अगर पचीस किलो डाला है युडिया अगला बार आपको 35 किलो डालना पड़ेगा यह बिमारी के तरह है दारू के तरह है जितना डालेंगे वह भरता जाएगा खाद का जमीन को एक बार एडिक्सन लग गिया तो वह जमीन आदी हो जाएगा और आपको हर साल ज्यादा खाद डालना पड़ेगा तो देखे इससे निकलने का एक तरीका है इजराइल में था जब मैं वहां पर मैं वहां को देखता थे एक टेखनीक होहां पर खेती करने से पहले क्या करता याए एक फिर अधा फिर मिट्यों को खिट का हटा देता है हटा करके पिर नई भयाल्ति उसको उआप डिलता है इसका मतलब किया हुआ है कि वह के साइड में जगा बनाया वहा है मिट्टी को रखने और जमा करने के लिए जैसा कि जब अब तीन मेने खिटी उर यह ध tapping हो है और मांकी तीन मैंने उस मिट्टी को अराम करवाता हूँ है ना उसमें गोबर हो गया नार्यल का छिलका हो गया अंडा का छिलका हो गया इस टाइब का वेस्ट चीज़ को डाल के ट्रीट करता है तो वह चीज आप देख सकते हैं मैं भी यहां पर भी करता हूं छोटा सक्या क्यों होता है Console हट टेक्टर क्यों कियो होता है नहीं हो समझत है आप टेक्टर क्लम यहां करते करता हैं तो वह मिट्टी में ने भुलणासमार घर जाएगा नहीं हो पाएगा तो चोटा वाला जो आजकल है जो सिंगल हेंड़ेड एक आदमी करता है इसका वजन कम होता है वह वह बला का इस्तमाल किजिए और उसके अलावाद जो भी आपके घर में एगरी कल्चर का वेस्ट हो जाव पसुपालन करते हैं उसका जो वेस्ट हो उसको आप खेद में डालिए खेद का एक कोना को मकरर कर लिए उसमें गढ़ा पहले कर दीजिए और वहीं पर डालिए ताकि आपका लेबर कोस्ट बचेव पहले हम लोग क्या करते हैं घर के आगे पीछे बना लिया तो वहां से फिर गारी बेल करके या टेक्टर फिलेक्ट में डलवादे वह काम मत कीजिए आप डेली खेद लिए पर दोड़े का दवा और वह सबब को डालना पड़ेगा जंगल भी बढ़ाता है युडिया पता युडिया का पढ़ेंगा तो सब्सक्राइब निकल गया तो इसमें ट्रेफ होने से आप बच सकते हैं तो देखिए हमें बहुत जबाद नहीं है जितना है आपको मैं मैंने बता दिया अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो सेयर किजिएगा जरूर और यूट्यूब चैनल और फेस्बूक पेच को जरूर फॉलो किजिएगा दिजिए अजाजत मिलते हैं ले किसी वीडियो में है